हाई, आज में स्क्वीड गेम के तीसरे और चोथे एपिसोड को एक्स्प्रेंड करने जा रहा हूँ जिसका नाम है देम मैं विद देम रेला और स्टिक टू देटीम दोस्तों एक दूसरी लेंग्वेज के फिल्म को एक्स्प्रेंड करने में बहुत मेहनत लगती है अगर आप मेहनत की खदर करना जानते हैं तो इस चैनल को बस सबस्क्राइब कर लें पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि शोग के मेन करेक्टर्स वैन में बैठकर वापस आ जाते हैं और पैसे के लिए अपनी जान जोखिम में डाल देते हैं पुलिस अधिकारी जूनो गुहुन की वैन का पीछा करता है वो अभी भी अपने भाई की तलाश में है वैन एक बंदरगाह पर रुकती है जहां बहुत सारी वैन जहाज में ला दी जा रही है जूनो गीहुन की वैन के नीचे चिपक कर जहाज पर चड़ जाता है इसके बाद लाल सूट में गार्ड्स कानों को स्कैन करके खिलाडियों को निरिक्षन करने के बाद उन में एक डिवाइस इंसर्ट कर देते हैं एक गार्ड जूनों को दूसरा गार्ड समझ कर पूचता है कि वो वहाँ पर क्या कर रहा है वो आदमी जूनों से सूपीरियर है जिस से उसे पता चलता है कि उनके मोखोटों पर सेपस जो हैं वो उनकी पोजिशन को दरसाती है जूनों ये कहकर बच जाता है कि वो समुद्र के वज़े से बीमार चल रहा है जहाज आइलेंड पर रुकता है और सबी प्रतियोगियों को एक होल में ले जाया जाता है जबकि वे अभी भी बेहोश होते हैं इसके बाद उनके कपड़े बदल दिये जाते हैं और उनका सामान जब्त कर लिया जाता है साब्योग जो थोड़ी होश में हैं एक चाकू अपने जेव में छुपा लेती है खिलाड़ी इसके बाद होल में जागते हैं गिहुन यहाँ इलनाम से मिलता है सांगू और अली भी वहाँ आ जाते हैं वो एक टीम बनाने का फैसला करते हैं जिससे अगले गेम्स जीतने में आसानी हो इसी तरह गैंग्स्टर देवसू भी अपनी टीम बना रहा है और वो सैवो को उसकी टीम में आने के लिए कहता है लेकिन वो उसकी टीम में शामिल होने से इंकार कर देती है तबी मिनाईयों उनके बीच में आ जाती है यह वही लड़की है जिसने गार्ड से उसे जाने देने के लिए रिक्वेस्ट की थी जब वो पहले यहाँ पर थे वो देवस्ट की टीम में शामिल होने के लिए उसे सेड्यूज करने की कोशिश करती है लेकिन वो उसकी बेज़िती करके वहाँ से चला जाता है इसके बाद गार्ड को उनके रूम्स में वापस जाने के लिए कहा जाता है क्योंकि उनका दिन का काम पूरा हो चुका था उसे जाने देता है तब इस सہिव्योग भी बाहर चली जाती है यहाँ पर मीनियों ने अपने अंडर वीएट के अंदर सिग्रेट का पैकिट छुपाया हुआ है जो वहाँ पी रही होती है कि तब इस सेवियोग मीनियों के टोयलेट में जा कर अपने चाकू से छत पर लग किसी काम की नहीं है इसी बीच जूनो अभी भी अपने कमरे में है जहां से वो कैमरे से छिपकर अपने सीनियर्स को मैसेज भीजता है अगले दिन खिलाडियों को जगाया जाता है और नास्ते में ब्रैड और दूद दिया जाता है बात करते हुए गिहून और टीम एक दूसर होती है कि अगले गेम का वक्त हो गया है बाहर जाते समय सांगू ने सेवयोग से पूचा कि उसने कल क्या देखा था क्योंकि उसने कल रात उसे और मीनियों को बात करते हुए सुन लिया था सेवयोग उसे बताती है कि गार्ड्स चीनी फिगला रहे थे जब वे बाहर को इसके बारे में नहीं बताता और अपने लिए सबसे आसान शेप चुनता है गिहून एक छतरी का आकार चुनता है जो सबसे कठिन होता है लेकिन सांगू अभी भी उसे नहीं बताता उन्हें हनी कॉंप दिया जाता है और अब गिहून को पता चलता है कि उसने बहुत होता है और सांगू और सहभयोक आसानी से अपना आकार तोड़ लेते हैं अली भी से जल्दी पूरा कर लेता है दूसरी और मीन्यों एक स्लाइड के नीचे चिप कर चीनी को आसाने से पिगलाने के लिए लाइटर का यूज करती है गिहून और इलनाम सबसे ज्यादा कर लेती है इसके बाद वो देवसु की मदद करने के लिए लाइटर उसकी तरफ फेक देती है हाला कि उसने इससे पहले उसकी बेजिती की थी लेकिन वो भुश्य में उनकी टीम में रहना चाहती है तब ही गिहून को पता चलता है कि अगर वो हनी कॉम को चाड़ता है तो पतला हो जाएगा जिससे उसे आकार में तोड़ना आसान हो जाएगा उसके आसपास के लोग उसकी रणनीती को फोलो करते हैं जिसमें इल्लाम भी शामिल होता है और आखिर में वो च्छाते की आकरती को बाहर निकालने में कामियाब हो जाता है इल्लाम भी यही करता है और वो भी सफल हो जाता है हाला कि जो असफल होते हैं उन्हें बेरहमी से मार दिया जाता है इन सब का बोस मोनिटर के जरीए सभी को देख रहा होता है जोनों भी मैदान में हैं और खेल कासली सच देख कर ढर जाता है तब ही एक सीनियर उसे लाशों को उठाने और बाद में मिलने के लिए कहता है हारे हुए खिलाडियों में से एक मरने से पहले उन पर हमला कर देता है और एक गार्ड पर बंदूक तान देता है वो आदमी को अपना मुखोटा उतारने के लिए कहता है और देखता है कि वो आदमी एक जवान बच्चा है गिल्ट से भर कर वो खिलाडी खुद को गोली मार लेता है फिर वो बोस उस गार्ड के पास आता है और उसे गोली मार देता है वो सब को वर्निंग देता है कि किसी का चेहरा नहीं दिखना चाहिए जोनो लाशों को साफ करता है और मरे हुए गार्ड का मुखोटा ढूरता है जो कि वो सीनियर होता है जिसने उसे पहले बुलाया था वो सीनियर स्टाफ बनने के लिए उसका मास्क पहन लेता है क्योंकि मास्क पे बना हुआ स्क्वाइर सीनियर केटेगरी का होता है गेम के बाद खिलाडियों को उनके कमरों में वापस भीज दिया जाता है। हालांकि स्टाफ खिलाडी नंबर 111 को अपने साथ ले जाता है। यहां पता चलता है कि कुछ गार्ड्स चुपके से खिलाडियों के अंगों के स्मगलिंग कर रहे होते हैं। नंबर 111 एक सरजन है जो उनकी हेल्प कर रहा होता है। बदले में वे उस आदमी को बताते हैं कि अगला खेल क्या होने वाला है। इस तरह वे अपना सीक्रेड मिशन जारी रखते हैं। इस बीच देवसू मीनियों को उसकी मदद करने के बदले अपने टीम में मिला लेता है। पार्टिस्पेट करने वाले 187 खिलाडियों में से 89 मारे जा चुके थे। अगली सुबह उन्हें एक अंडा और कोल्डरिंग का ब्रिक फोश्ट दिया जाता है। देवकसू सिकायत करता है कि ये काफी नहीं है। वो और उनकी टीम ज्यादा खाने के लिए दो बार लाइन में लग जाते हैं। इस वज़े से कुछ लोगों को खाना ही नहीं मिल पाता। तब ही एक लेड़ी कहती है कि उसने उनको दो बार खाना खाते देखा है। इससे एक आदमी गुसे में देवकसू को उसका हिस्सा वापस देने के लिए चिलाता है और उससे कोल्ड रिंग छीनने की कोशिश करता है लेकिन देवकसू से मारता है और दोनों में लड़ाई हो जाती है। इससे पता चलता है कि खेल में एक दूसरे को मारना जायज है। वे बताते हैं कि बोस ने जान बूज कर नाश्टे के लिए कम खाना दिया था क्योंकि वे चाते हैं कि खिलाडी जंगली हो जाएं और पैसे के लिए कुछ भी करें यहां तक कि एक दूसरे को मार भी दें। फिर वे उसे अगले गेम के बारे में बता कर भीज देते हैं। होल में वापस हर कोई अपनी जिन्दगी के लिए डरा हुआ है। गिहुन और टीम सुरक्षित रहने के लिए पूरी रात जागते रहने का फैसला करते हैं। सेवयोग को अकेला देखकर गिहुन उसे अपने ग्रूप में इन्वाइट करता है लेकिन वो उन पर भरोसा नहीं करती है। जब डॉक्टर हॉल में लोडता है तो वो सबसे मजबूर टीम की तलाश करता है। टाप की एडवाइस से वो देखकर की टीम के पास जाता है और उसे टीम में शामिल करने के लिए कहता है। देवकसू पहले तो उसका मजाक उड़ाता है लेकिन जब चुपके से वो उसे बताता है कि अगले दिन कौन सा खेल खेला जाने वाला है तो वो उसे शामिल कर लेता है स्पेशल गेम के लिए स्टाप को हाई अलर्ट पर रखा गया है लाइट बन होने के बाद देवसू की टीम उठ जाती है और लोगों पर हमला करने लगती है देवकसू पहली हत्या करता है और चीखें सभी को जगा देती है वो उस कैमरे के नाइट विजन के माध्यम से सभी को देख रहा होता है वो एक गार्ड को कमरे में लाइट टिम्टिमाने का ओर्डर देता है ताकि हत्यां इस पश्ट दिखाई दें जल्द ही वो जगे खून खराबे में बदल जाती है देवकसू सेभी उप पर हमला करता है और उसे मौत के गाट उतारने वाला ही होता है कि तबी कोई दूसरा आदमी उस पर हमला कर देता है जिससे वो बच जाती है खून खराबे के बीच गिहून का ग्रूप एक दूसरे से मिलता है लेकिन पूरा िल्द नाम कहीं दिखाई ने देता सेवियों कुस की सुरक्षा के लिए गिहून की टीम में शामिल हो जाती है लेकिन ग्रूप पर देकुसू का ग्रूप फिर से हमला करता है तबीवे इल्लाम को उन्हें उपर वाले बैड़ पर पहुँचने से रूपने के लिए कहते हुए सुनते हैं पोस ये देखता है और लाइट चालू कर देता है कार्ड्स खून और लाशों से लत्पत जगह पर आते हैं और लाशों को स्कैन करने के बाद अनॉंसमेंट होती है कि उनमें से 27 को हटा दिया गया है लाशों को निकाल कर बट्टियों में जला दिया जाता है सब कुछ शांत होने के बाद गिहून और ग्रूप इकठा होकर एक दूसरे से अपना इंट्रोड़क्शन देते हैं क्योंकि वे अब तक एक दूसरे को नमबरों से ही बुलाते रहे हैं लगता है कि इलनाम इस घटना से हिल गया है गिहून ने उसे आश्वासन दिया कि आराम करने के बाद वो ठीक हो जाएगा इस बीच डूक्टर देवकुसू की चोटों पर ड्रेसिंग कर रहा होता है रूप इतने सारे लोगों को मार कर बहुत खुस है और और अधिक लोगों को मारने का फैसला करता है जब तक कि वे अकेले नहीं बच जाते मीनियो देखती है कि देवकुसू से ज्यादा डूक्टर का पक्ष ले रहा है उसके करीब होने के लिए वो उसे बहला फुसला कर वास रूम में इन्वाइट करती है जहां दोनों एक बातरूम में सेक्स करते हैं अगली सुबह सबके जागने के बाद तीसरा गेम पल भर में स्टार्ट होने की अनाउंसमेंट होती है थोड़ी दिर बाद उन्हें एक खाली सफेद कमरे में ले जाया जाता है जहां उन्हें दस-दस लोगों के ग्रूप में अलग होने के लिए कहा जाता है गिहून की टीम में पहले पांच ही लोग थे इसलिए वे एक-एक आदमी को खोजने का फैसला करते हैं दियुकसू जो पहले से ही जानता है कि खेल क्या होने वाला है अपने आदमीों से मजबूत लोगों को इकठा करने के लिए कहता है फिर वो बेचारी मीनियों को कहता है कि और टीम में नहीं हो सकते वो उससे रिक्वेस्ट करती है उसके सामने हाथ जोड़ती है लेकिन वो उसे जमीन पर धक्का दे देता है इस बीच सैबियों के लड़की के पास जाती है जो एक कोने में अकेली बैठी होती है वो उनकी टीम में शामिल होने के लिए रैडी हो जाती है इलनाम को छोड़ कर सभी एक एक आदमी को खोज लेते हैं तो उनके ग्रूप में केवल नो लोग है मीनियों जिसे देवकसू के ग्रूप से बाहर कर दिया गया था आखिर में उनके साथ जुड़ जाती है फिर उन्हें एक बड़े हॉल में लाया जाता है जिसके सामने एक लंबा फुल है तीसरा गेम रस्षा कशी निकला खिलाडियों को अपनी तरफ एक रस्षा खीचना होगा और जो हार जाएगा वो उचे गुल से गिर कर मर जाएगा गिहून की टीम में दो लड़कियां और एक बूड़ा आदमी है इसलिए उनके जीतने के संभाउना बहुत कम है जबकि देवकसु ने भीड के सबसे मजबूत लोगों को पहले ही कठा कर लिया है लेकिन उनका गुरूप दूसरे गुरूप के साथ बिढ़ता है पहला मैच सुरू होने पर दूसरे लोग घवराट में देख रहे होते हैं देवकसु की टीम तुरंट जीत जाती है और दूसरा गुरूप नीचे रस्षी पर लटक जाता है लेकिन कोई फायदा नहीं होता आखिर में गार्ड्स उनकी बोडिज को वहां से ले जाते हैं अगला नंबर की होनकी टीम का है वे घबराकर उठते हैं ये जानते हुए कि उनकी टीम बहुत कमजोर है इसके अलावा दूसरी टीम में सबी मर्द हैं हालांकि इल्लाम कहता है कि जब वो बच्चा था तो रस्षा कशिम ने वो सबसे अच्छा हुआ करता था वो उने खेल की कुछ बुनियादी टक्नीकों के बारे में बताता है सबसे पहले आगे वाले को एक मजबूत आदमी होना चाहिए जिससे वो अपने सर को साइडों में घुमा कर दूसरों के साथ बात कर सके और आखरी आदमी को सबसे मजबूत होना चाहिए दूसरा रसी के दोनों तरफ एक खिलाडी होना चाहिए ताकि पुल मजबूत बन सके तीसरा सभी के पैर आगे की तरफ होने चाहिए और उन्हें अपनी कांख से भी रसी को पकड़ना होगा आखरी और सबसे महत्वकून बात ये है कि खेल सुरू होने के बाद टीम को पहले 10 सेकंड के लिए जमीन पर अपने पाउं जमा कर रखने चाहिए इस तरह आप अपने विरोधी को आस्चरे चकित कर सकते हो जिससे उनकी ले टूटने लगती है इन टेकनिक्स का यूज करके ग्रूप लगबग जीतने वाला होता है लेकिन विरोधी टीम अंतिम शण में रस्ची को जोर से खीचती है जब वे लगबग किनारे पर होते हैं तब सांगू जल्दी से एक नया प्लैन बताता है वो सभी को कुछ सेकेंड के लिए अपनी पकड़ ढीली करने के लिए कहता है ताकि विरोधी अपना संतूलन खोदे एपिसोड यहाँ पर खत्म हो जाता है जब वे तीन के गिंती पर रस्ची को छोड़ देते हैं इसी तरह की और एक्स्पेनेशन सुनने के लिए इस चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें और नोटिफिकेशन बैल को ओन कर दें